नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे खास कारिक्रम समय च्वाकर में मैं हूँ आपके साथ प्राची पारशर हमारे इस शो के जरीए हमारी कोशिश यही होती है कि आपके दिन को और कैसे बहतर बनाया जाए और इसके लिए हम लेकर आते हैं आपका राशी भल साती साथ आज हम आपको बताने जा रही हैं कि शिफ पूजन से कैसे आप अपने कुपित क्रहू की शान्ती कर सकते हैं इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में एस्ट्रो फ्रेंड पंडित शशी शेखर्तर पाथी जी बहुत बहुत स्वागत है आपका जै गनपती सुप्रबाद तो आईए कारिक्रम की शुरुवात करते हैं और हर रोज की तरह सबसे पहले जानते हैं आज का पंच्वांग क्या है समवत दोजार चिटर मा श्रमन क्रिष्न पक्चला है तिथी दुतिया है चंद्रमा मकर राशी में संचरन कर रहे हैं नक्षत्र श्रमन नक्षत्र है रावुकाल दुपहे डेड़ बजे से लेके तीन बजे तक रहेंगे इस बीच में शुपकार नहीं करने हैं दिशा सूल दक्षन दिशा की और आप दक्षन दिशा की और यात्रा बिलकुल नहीं करनी चाहिए और अगर कोई बहुत ही मजबूरी है तब ही आप जाईए और जाने से पहले हनुमान मंदिर में जाकर हनुमान जी महराज के दर्शन जरू करिए तो ये है आज का पंचांग कैसा है आज का दिन ये आपने जाना आप जान लेते हैं राशी के मुताबिक कैसे आपको आज अपने दिन की प्लानिंग करनी है यानि क्या कहता है पहले छे राशीयों का राशी फल मेश राशी दिमाग में बेवजे की बातों को सोचने से आज बचना है अनावश्यक बाते आती रहेंगी कोई भी बेवजे की परेशानियां पहाल बनकर आपके सामने आ सकती है यह मानसिक रूप से उल्जहने रहेंगी लेकिन आज आपको यह सब छोड़ दीजे आप गणपती जी का ध्यान करिए सारा तनाव आपका दूर हो जाएगी वहीं आपको आफिस में थोड़ा ध्यान यह रखना है कि कोई भी आपको जूटा आरोप लगा सकता है तो इसलिए बहुत क्लियर रहें तू दा पॉइंट बात करिए अपना काम करिए इसके लावा ज्यादा वारता करना ठीक नहीं है वहीं दूसरे की गल्तियां जो भी हैं उनको आप जबरजस्ती अपने उपर मत लीजिए जो वेक्ति अगर गल्ती करेगा तो उसको सुधारने का मौका भी दिया जाएगा घर में कोई अगर पूजा पाठ या कोई यग्य या कुछ भी कार कराना चाहते हैं तो करा लीजिए आज का दिन बहुत अच्छा है व्रश राशी आपके कार की गुणवत्ता को देखते हुए सीनियर आपको नई जिम्मेदारी सौप सकते हैं और ये बहुत अच्छी बात है लेकिन आपको जो जिम्मेदारी लेनी है उसके लिए कुछ त्यारिया करनी होंगी खुद को अपडेट करना होगा आप अपने काम पर फोकस करते हुए नई जिम्मेदारी का निर्वाहन बहुत अच्छे से करेंगे इसके अतरिक आप जो पूजा करते हैं घर से निकलते समय जो आप पाठ करते हैं इस पाठ को थोड़ा उंचे सौर में करिए अगर आप पूजा मन में करते हैं तो ऐसा नहीं करिए मंत्रों का उचारण करिए उसकी जो वाइब्रेशन्स हैं उसका लाब लीजिए क्योंकि मंत्रों का सकारात्मक प्रभाव लेने का समय चलना है और यह आपके लिए बहुत अच्छा है वहीं इसके अत्रिक यदि आप कोई प्रेणात्मक पुस्तक पढ़ें तो उससे भी लाब है मोटिवेशन मिलेगा कुल मिला के दिन उत्साव अर्दक और प्रेणा दायक बनाना है मिथुन राश्य कार अधिक है इसलिए मेहनत के बजाए कार की टेकनिक पर आपको ध्यान देना होगा कई बार पूरा काम मेहनत से नहीं होता है कोई भी बड़ा कार है तो कार करने की जो टेकनिक है वो काम करती है तो नहीं नहीं तरीकों के साथ आप काम करेंगे, इससे आपको कार भी जल्दी होगा, और आफिस में काफी प्रोथसाहन भी मिलेगा, लेप्टॉप, टेक्नलोजी, सब का प्रियोग करिए, इससे आपको लाव होगा, मानसिक परिशानियां के चलते कुछ रोग आ सकते हैं, कई बार ऐसा होता है, कि स्वास नहीं ठीक है, इसलिए टेंशन है, कई बार टेंशन की वज़े से स्वास खराब होता है, तो बहुत ज़्यादा मानसिक तनाव लेने के आउशकता नहीं है, आनन्द के साथ आपकार करें और विपरीत परिस्थिती में आप सम रहिए, अनावशक रूप से बहुत ज़्यादा प्रभावित होने जोरत नहीं है, सम रहिए, चीज़े सब ठीक हो जाएंगे करकराशी, व्यापारियों को आज विदेशी या दूसरे सहर से जो वस्तुवें मंगाते हैं या भेजते हैं, उस पर निवेश कर सकते हैं ग्रहों के स्थिति, विदेशी वस्तुवों के माध्यम से आपको लाब कमा सकती है, इसलिए आप ये ध्यान रखिए, कि कोई भी बाहर वाला काम करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, तो नोगले बहुत अच्छा सभाएं ग्रेंड फादर, पितामा की जवरोतों का ध्यान रखिए, वो आपके साथ अगर रहते हैं, तो बुजुर्गों की सेवा, और खास और से पितामा, आपके जो ग्रेंड फादर हैं, उनका आशिरवाद आपको बहुत ज़रूरी है वहीं कोई भी गरीब व्यक्ति है, जिसके पास खाने को कुछ कमी है, तो उसको आप अनाजदान दीजिए, उससे आपको आशिरवाद भी मिलेगा, और पुन्य में व्रद भी होगी सिंग राशि, नौकरी का ओफर मिले, उसमें पद्व की मांग बिल्कुल मत करिए, धन की मांग करिए, यानि आज का दिन कोई नया ओफर आपको मिलता है, तो पोस्ट की बजाए आप पैकेज पर फोकस करिए, यही ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि गरहों की स्थिति कराना चाहती है, इसके लावा और लाब लेने के लिए, आप गाय के लिए कुछ चारे की विवस्ता करिए, आप स्वयम कर सकें, बहुत अच्छी बात है, स्वयम खिलाइए, यदि आप व्यस्त हैं नहीं कर सकते हैं, तो किसी गवशाला में, आप कुछ सेवा दे दीजिए कुछ आर्थिक मदद करिए, इससे वो लोग खिलाते रहेंगे, जन संपर्क से जुड़े हुए लोग, जो जनता की भलाई करते हैं, उनके साथ भी तालमेल बठाइए, खुद विकार करिए, कुछ शोशल वर्ग करने का आज समय बहुत अच्छा है, इसके लावा, दूसर के लिए उपयोगी है, कन्याराशी, आज सभी कारियों को करने के लिए पूर्ण सक्छम, इसलिए कारिक के लिए, मेनत से काम करिए, और सयोगियों की ज़ुरत नहीं है आपको, आप अकेले ही सारा कार कर सकते हैं, इतना कॉन्फिडेंस और इतना प्लैनेट की एनरजी आप कुछ हाइपर हो जाते हैं, तो हाइपर नहीं होना है, और किवल काम करना है, जो लोग व्यापारी लोग है, जो भी नया व्यापार करना चाहते हैं, तो उनको अभी श्रम ज्यादा करना चाहिए, निवेश कम करना चाहिए, मेहन ज्यादा करें, निवेश कम करें, समय व्य प्राची उत्तर प्रदेश पीलिभीत से पूछ रही है देट पर्थ 28 जुलाई 1995 टाइम है सुभा पांच बचकर पंधरा मिनट जगा है पीलिभीत उत्तर प्रदेश सवाल यह है कि योग क्षेत्र से जुड़ी हुई है और सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं क्या सरकारी नौकरी का को योग है प्राची जी का प्रश्ण है कि योग से जुड़ी हुई है और सरकारी नौकरी करक लगन है और करक राशी है और भी ग्रैस्तिती को देखते हुए जो सबसे विशेज बात है कि आपकी लगन का नक्षत्र, चंद्रमा का नक्षत्र, सूर का नक्षत्र, बुद्ध का नक्षत्र और शुक्र का नक्षत्र सभी पुष्य नक्षत्र में है यह अपने आप में एक बहुत ही अलोकिक बात है और यह योग से जुड़ी हुई बात है तो आप बिल्कुल इस ओर आप आगे बढ़ें और एक सला और भी है कि जो भी आप केरियर भी जो आप चुने उसमें योग से ही सम्मंग दित वो केरियर होना चाहिए देवगरू ब्रैस्पत की क्रपाई से मैं दिख रही है तो शिक्षा छेतर में एक अच्छी योग इंस्टेक्टर के रूप में आप इस्थापित हो सकती है उपाई में आपको सूर उपासना करना है चुकि आप योग से जुड़ी हैं तो कोई भी दिन सूर नमस्कार मिस नहीं होना चाहिए ऐसा आपको लेके चलना चाहिए तो उमीद करते हैं प्राची जी को उनके सवाल का जवाब मिल गया होगा अब हम आगे बढ़ते हैं अपने कारिक्रम में और जानते हैं कि शिव पूजन के जरिये कैसे आप अपने कुपित ग्रहों के शान्ती कर सकते हैं सावन शिव जी के लिए अराधना है हमारा शरीर जो है वो पंच माव उतों से बना है लेकिन शरीर को चलाने वाली शक्ती आत्मा है यदि शरीर में शक्ती नहीं हो तो ये शरीर शव हो जाता है सती का अस्तित भी शिव अथवा चैतन के बिना नहीं रह जाता इनी पंच महावूतों के अधिपती हैं भगवान शिव अगर शरीर में एक भी तत्व कमजोर हो जाए तो हम भी मार हो जाते हैं इसी शरीर के अंगों पर ग्रहों का भी प्रभाव परता है जैसे हिर्दय पर सूर का अधिपत्य हैं मन पर चंद्रमा जो रक्त है उस पर मंगल का शरीर के रोमों पर बुद्ध का चर्बी पर आतों पर लीवर पर ब्रेस्पति का शुक्राणू पर शुक्र का शरीर की तंत्रिकाओं पर शनी का अधिपत्य हैं और जो भी जीन रोग है वो राहुकेतु के अंडर में आते हैं अगर ग्रहों की स्तिती खराब प्रभाव दे रही हो अब वो चाहें कुंडली में ग्रह की पुजीशन की वज़े से हो या अंत्रिक्ष में गोचर की वज़े से हो या दशा ही कोई खराब चल लगी हो सभी प्रकार की जो समस्याएं हैं वो अगर प्रभावित कर रही हैं दरसल ये ग्रह भी हमारे कर्मों की रिपोर्ट और प्रारब्द के आधार पर हमें सुक और दुख देते हैं इस संपूर्ण न्याय विभाग के संचालन करता भगवान शिव हैं यदि स्रस्टी में ग्रहों के कोब से अगर बचना है तो शिव की शरण में जाना चाहिए जब ग्रही इस्तिती खराब होती है और प्राणों पे संकट आ जाता है तब महा मृतुझय का जाब किया जाता है शिवलिंग पर पूजन किया जाता है ग्रहों की इस्तिती ठीक करने के लिए शिव उपासना ही सरवोत्तम माध्यम है दर्शकों भगवान भोले नात की क्रपा से कुपित ग्रह भी शान्थ हो जाते हैं अब चलते हैं देखते हैं कौन-कौन से ग्रह को शान्थ करने के लिए क्या-क्या उपाए हैं सूर से सम्मंदित कस्ट अगर है तो आप शिवलिंग पर जाईए और आग के पत्तों से और पुश्पों से उनका अभी शेक करिए बिल पत्त्रों से अभी शेक करिए इससे मानिता है कि तीन जन्मों के पापों का नाश हो जाता है वहीं यदि चंद्रमा से सम्मंदित कोई बीमारी है, कश्ट है चंद्रमा शीत रोक देता है, खासी, जुखाम, निमोनिया, इस्नोफीलिया और रक्त चाप ब्लेट पेशर के अगर कोई समस्या काफी लंबे समय से चली आ रही है तो शिवलिंग पर दूच चड़ाएं और रुद्रास्टक का पाठ करें उनी के सामने वहीं अगर मंगल से सम्मंदित कोई बीमारी है, मंगल रक्त का कारक है तो उसमें आपको गिलोए जड़ी बूटियों से अभिशेक करना चाहिए वहीं ब्रहस्पत देव पे आते हैं ब्रहस्पत देव से सम्मंदित यदि बीमारी है, अगर फैड जादा है चुकि वह गुरु हैं, आतों से सम्मंदित, पाचन तंद्र से सम्मंदित, लीवर से सम्मंदित कोई समस्या है तो शिवलिंग पर हल्दी, मिश्रित, दूद, दूद में आप हल्दी मिला लीजे और भुले बाबा पे चड़ाईए शुक्र से सम्मंदित कोई बीमारी है, शुक्रानों से सम्मंदित कोई बीमारी है, मूत्र सम्मंदित, किड्नी से रिलेटेट कोई भी दिक्कत है तो पंचामरत और शहद और देशी घी, गाय का मिल जाए तो बहुत अच्छा है इससे शिवलिंग का विशेख करना चाहिए शनी देव से सम्मंदित अगर कोई दिक्कत है शनी ही शिव है तो अगर आपके मासपेशियों में दिक्कत है जोडों में दिक्कत है या वाईवी रोग है और यहां तक की कोई लकवे की समस्या है या कोई पीडा है क्योंकि पीडा के देवता शनी है, अगर आपको किसी प्रकार के कोई पीडा है, तो इसके लिए आप गन्य का रस और छांच से शिवलिंग परविशेक कर सकते हैं, तो बहुत जल्दी शनी देव प्रसन हो जाते हैं, राहु केतु से सम्मंदित, अगर कोई दिक्कत है, जैसे सिर्चक्राना, जीमिशलाना, वोमिंटिंग हो जाना, दस्त, अपच्च, या कोई आपको ऐसा लगता है कि अन्नोन फियर है, तो इसके लिए भी आपको शिवलिंग पर गन्य का रस और छांच अरपित करना चाहिए, और महा मृतुंजे का जाप अवश्च करना चाहिए, इनको अविशे करते समय महा मृतुंजे का जाप करें, इससे राहु केतु के प्रकोव जो होते हैं, वो कम हो जाते हैं, तो आज हमने जाना कि आप अपने ग्रहों की शांतिश पूजन के जरिये भी कर सकते हैं, क्या उसके तरीके हैं वो हमने जाना, वक्त फिलाल यहाँ प प्रेकी बाद आपका स्वागत है, मारे खास कारेक्रम समय चक्र में, आपका भी बहुत-बहुत स्वागत हैं, जैगन पती कारेक्रम में आगे बढ़ते हैं, बाकी बची 6 राशियों का राशी फल हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले सवाल लेते हैं दर्शकों के तर्शक है गणेश वर्मा जो अपने बेटे कलश वर्मा के लिए सवाल पूछ रहे हैं डेट ऑफ पर्थ है 17 जून 2012 समय है रात 9 बज कर 20 मिनट कानपूर में जन्म हुआ है सवाल यह है कि कलश का पढ़ाई में मन नहीं लगता है को युपाय बताएं गणेश जी का प्रशन है अपने पुत्र कलश के लिए पढ़ाई में मन नहीं लगता है को क्लश की मकरलगन है व्रकराशी है और चंद्रमा पूरी तरीके से शुक्र के एफेक्ट में है और चंद्रमा में शुक्र की दशाचल लई और भी स्थितियों को देखते हुए गणेश जी आपको कलश की पेरेंटिंग में कुछ विशेज ध्यान लखना होगा खास तौर से यह ध्यान लखना होगा कि बच्चा टेक्नोलाजी का कोई दुरूपयोग न करे यानि दिन बर मोबाइल पे गेम खेलना या मूवी देखना या कार्टून देखना क्योंकि जो इसका ब्रेन है वो टेक्नोलाजी की और काफी अट्रेक्ट हो सकता है इसलिए पेरेंटिंग में आपको कुछ आउट्डोर गेम्स जोड़ने चाहिए फिजिकली मेहनत जादा करें इस बात का ध्यान लखना चाहिए बाकि अभी छोटा है आगे चलके यह पढ़ा पूर्या उसका टाइम टेवर बनाना चाहिए और उपासना में एक रेमेडी में रेमेडी में इसके हाथ से शुक्रवार को थोड़ी सी शक्कर किसी गरीब महिला को दान दिलने तो उमीद करते हैं गडेश जी को अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा उनका बेटा पढ़ आज आपको मल्टिपल टाक्स में मिलेंगे यानि कई तरीके के आपको काम करने पढ़ेंगे कई तरीके के सुभाव के होंगे जिसको लेकर आपको परिशान नहीं होना है आज वो मौका मिलेगा जिससे कि आप अपना हुनर दिखा पाएंगे ये एक आउसर की तरह इसको ल जाते हैं और मन बहुत अच्छा हो जाता है और इसको आप नियम भी बना लीजिए कि सोते समय आजकल तो लोग मोबाइल में काफी व्यस्त रहते हैं लेकिन एक नियम बनाईए कि सोते समय मोबाइल के अपेक्षा यदि आप एक उस्तक का एक पेजी पढ़ें वो ज्यादा आ झाल सकतर समय आपकल निया घब हाँ